हेलो फ्रेंड्स, आज मैं हूँ manpur bus stand, जहाँ से आपको वजीरगंज, हिसुआ, नवादा, बिहार, बेगूसराय, पूर्णिया, दालकोला, किशनगंज, इस्लामपुर और साथ साथ सिलीगुड़ी, किशनगंज, पूर्णिया, दालकोला, जयपुर, दिल्ली, आगरा, धनबाद, कलकत्ता, ये सब जगह की गाड़ी जहाँ से मिल जाती है। और ये है गया रेलवे स्टेशन से मात्र तीन किलोमीटर की दूरी पर। अब मैं आपको कुछ जगह के भाड़े बता देता हूँ। अगर आपको जाना है सिलीगुड़ी तो ये आपके सामने ब्लू कलर की जो बस है ये जाती है सिलीगुड़ी। और सिलीगुड़ी आप यहाँ से अगर चार बजे शाम में बैठते हैं तो आप सिलीगुड़ी पहुँचेंगे दूसरे दिन सुबह नौ बजे। इतनी लंबी सफ़र है सिलीगुड़ी की और जिसकी भाड़ा है सात सौ से लेके आठ सौ रुपये तक। अब मैं आपके सामने दो ट्रैवल्स वाले की कार्ड शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कॉल करके पूछें और नहीं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, यहाँ भी आपके सवाल के जवाब दिए जाएंगे। अगर आप गया से biharsharif या गया से nawadah ट्रैवल कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको मिलते हैं दो तरह के बस, एक होते हैं एसी और एक होते हैं नॉन एसी। गया से biharsharif के लिए सौ रुपया नॉन एसी में और गया से nawadah, गया से nawadah के लिए सत्तर रुपया नॉन एसी में। पर अगर एसी की बात की जाए तो गया से biharsharif एक सौ बीस रुपये आपके लग जाते हैं। biharsharif और nawadah जाने वालों के लिए यहाँ कोई परेशानी नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पे हर टाइम biharsharif और nawadah के लिए गाड़ी मिल जाता है। मानपुर से गया रेलवे स्टेशन का ऑटो भाड़ा है मात्र दस रुपया। manpur bus stand आने के लिए आपको गया रेलवे स्टेशन से ऑटो लेना पड़ेगा, जो आपको सिक्स लाइन ब्रिज क्रॉस करते हुए यहाँ मानपुर मोड़ पे पहुँचाएगा और मानपुर मोड़ से मात्र दस कदम पे आपका बस स्टैंड है। अब मैं बात करूंगा फल्गु नदी पर बना सिक्स लाइन ब्रिज के बारे में। ये 557 मीटर लंबा ब्रिज और ये फल्गु नदी के ऊपर है, जिसका इनॉग्रेशन 2018 में किया गया था। ये कंप्लीट सिक्स लाइन कंप्लीट हुआ था 2018 में। अगर आप इसके पुराने वीडियोस को देखना चाहते हैं, मतलब पुराने पुल को, तो इसका पुराना पुल कुछ इस तरह का था, जिसके ऊपर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता था क्योंकि चौड़ाई कम थी और ये 100 साल से ऊपर का हो गया था, इसलिए इसे हटा के नया सिक्स लाइन बनाने की बहुत ज़रूरत थी। पुराने ब्रिज पर ट्रैफिक इतना ज़्यादा रहा करता था कि लोग एक एक दो दो घंटा कभी-कभी जाम में फंस जाया करते थे, जिसके वजह से लोगों को आने जाने में बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ होती थी। पैंसठ करोड़ की लागत से बना ये नया सिक्स लाइन ब्रिज हमारे समय को बहुत ज़्यादा बचाता है। मात्र 557 मीटर की ये दूरी है जो पहले एक से दो घंटा लग जाया करती थी ट्रैफिक होने के कारण, और अब मात्र दो से तीन मिनट में हम लोग इसको कवर कर लेते हैं। इस ब्रिज का उद्घाटन 2015 में नीतीश कुमार के द्वारा किया गया था, जिस वक्त ये मात्र तीन लाइन बना था।
और 2018 में जब ये सिक्स लाइन बना तो इसका इनाग्रेशन तेजस्वी यादव के द्वारा किया गया। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया। अगर वीडियोस पसंद आते हैं तो वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। अगर आप गया से राजगीर जाना चाहते हैं तो उसके भी वीडियोस मैंने अपने चैनल पे बना दिए हैं, आप जाके वहां देख लीजिए। इंड स्क्रीन पे आपको लिंक और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.